जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर कट ऑफ के बारे में एक ऐसा वीडियो दीजिए कि पूरे डाउट्स हल हो जाए हमारे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बहुत टाइप के कट ऑफ के वीडियो देख रहे हैं कि SSC GD की फिजिकल के समय कट ऑफ कौन सी जाएगी, मेडिकल के समय कितनी इंक्रीज हो जाती है, फाइनल मेरिट के समय कितनी इंक्रीज हो जाती है, इससे रिगार्डिंग बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं। तो चलिए आपके पूरे के पूरे डाउट हल कर दूंगा मैं इसमें कि SSC GD की जो मेरिट है वो कट ऑफ पहले फिजिकल के लिए किस प्रकार से जाएगी। जैसे क्या कट ऑफ ऐसा होता है क्या कि bsf के सी, itbp की 79, ssb की 70, या अलग अलग फोर्सेस की अलग अलग आप आंकड़ा देख रहे होंगे इधर, क्या ऐसा होता है रियल में? तो अब कट ऑफ का इसके बाद में आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए लाडलो, सबसे पहले इस बात को समझिए कि SSC GD की जो कट ऑफ है, जैसे ये आपके पास में छह फोर्स दी हुई है, bsf, itbp, ssb, ssf, itbp और AR Assam राइफल, ठीक है, cisf, एक यहां पर cisf जोड़ लीजिए। तो अब मैं आपको बताऊं हर एक फोर्स का अलग अलग कट ऑफ जाती है। बिल्कुल ये सही आंकड़ा है कि हर एक फोर्स की अलग अलग कट ऑफ जाती है, किसी के ऊपर किसी के नीचे। ज्यादातर जो मेरिट ऊपर रहती है वो है cisf। आप सभी को पता है cisf की जो मेरिट है ज्यादातर ऊपर रहती है, उसके पीछे रीजन भी आपको पता है, ठीक है। cisf की मेरिट सबसे ऊपर रहती है क्योंकि मैंने बताया था पोस्ट ऑफ वैकेंसी एक तो उसमें इस बार तो अच्छी आई है लेकिन हर बार कम आती है, दूसरा सबसे ज्यादा चॉइस रहती है फर्स्ट चॉइस cisf, इसलिए उसकी मेरिट ऊपर रहती है। अब एक चीज मैं आपको बताऊं कि अलग अलग जाती है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, फिजिकल की जो अभी आपकी कट ऑफ आएगी बेटा वो इस प्रकार से नहीं आएगी, फिजिकली कट ऑफ एक ही आएगी, एक ही कट ऑफ आएगी। कैसे कि कैटेगरी में बटी रहेगी जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी और ews, और कौन सी ews, बस इतनी इन कैटेगरियों में डिवाइड रहेगी। इसके अलावा दो कैटेगरी और जुड़ेगी, नक्सल एरिया की और बॉर्डर एरिया की। ये छह कैटेगरियों में इस बार पहले फिजिकल की जो आएगी ये आएगी। इसमें ऐसे अलग अलग नहीं रहेगी कि bsf की कट ऑफ इतनी है, जनरल की, ओबीसी की इतनी है, इसकी इतनी है, ऐसे नहीं रहेगी, सीधी कट ऑफ रहेगी, ठीक है। कि इतने नंबर पर bsf वाला फिजिकल करेगा, इतने नंबर पर, सॉरी इतने नंबर पर जनरल कैटेगरी के फिजिकल होगा, इतने नंबर पर ओबीसी के फिजिकल के बच्चे आएंगे, इतने नंबर पे, मतलब एक ही आंकड़ा आएगा, अलग अलग फोर्स का अलग अलग आंकड़ा नहीं आएगा। इसके बाद में जब आपका मेडिकल होगा तो मेडिकल के समय भी एक ही आंकड़ा बाहर आता है कि इतने नंबर वाला जनरल कैटेगरी का बच्चा मेडिकल के लिए आएगा, इतने नंबर पर जनरल कैटेगरी की बच्ची मेडिकल के लिए आएगी। फिक्स एक एक आंकड़े ही होते हैं, अलग अलग नहीं होते, ठीक है। हर एक स्टेट के यही नियम है, सभी जो SSC GD की पूरी मेरिट आती है उसका यही नियम है कि हर एक स्टेट हो चाहे कुछ भी हो, उसके केवल फिक्स आंकड़े आते हैं। फिजिकल के समय एक ही आंकड़ा कि जनरल पे इतने नंबर पर मेरिट गई है, ओबीसी की इतने नंबर पर गई है, एससी की इतने नंबर पर गई है, एसटी की इतने और EWS की इतने। इसमें कोई अलग से ऐसा नहीं होता कि bsf कितनी है, cisf कितनी है, ये बिल्कुल अलग नहीं होता। ये अलग कब कब होते हैं? अलग होते हैं फाइनल मेरिट में। जब फाइनल मेरिट आती है बेटा तब होता है कि जैसे कि bsf की 80 गई है जनरल की, ओबीसी की बयासी गई है या ओबीसी की 70 गई है, तो ये कब होता है? फाइनल मेरिट के समय होता है, उससे पहले नहीं होता, ध्यान रखना। ये फाइनल मेरिट के समय डिवाइड होता है। अब एक सबसे बड़ा जो समस्या रहती है कि देखो फिजिकल और मेडिकल इन दोनों के समय फिक्स आंकड़ा बाहर आएगा, तो अब उसमें आपको ये समझ रहती है कि सर हम कैसे पहचाने हमको कौन सी फोर्स मिलेगी और कौन सी नहीं मिलेगी या कितने नंबर पे कौन सी। तो मैं आपको बताऊं, जब फिजिकल की कट ऑफ आएगी तब तक आपको ये क्लियर नहीं हो सकता, लेकिन हाँ जैसे ही मेडिकल की कट ऑफ आएगी तब आप ये चीज क्लियर कर सकते हो कि आपके कौन सी फोर्स मिलने के चांसेस ज्यादा है। हंड्रेड परसेंट क्लियर नहीं हो सकता, हंड्रेड परसेंट तो तब होगा जब आपकी फाइनल मेरिट आ जाएगी। लेकिन जब आपके मेडिकल की जो लिस्ट आएगी, मैं आपको बताता हूं, जब आपकी मेडिकल की लिस्ट आएगी तो उसमें आपका टोटल नॉर्मलाइजेशन है, सारे चीजें बाहर आ जाएगी, ठीक है। हर एक बच्चे के आपके पास में नंबर भी पता चल जाएंगे कि किसके कितने नंबर आए। मेडिकल के समय तक आप सबसे मिल भी लेते हो और पता भी कर लेते हो कि आपके नंबर कितने थे। जब फाइनल मेरिट आती है बेटा, तो फाइनल मेरिट में कट ऑफ जो होती है वो अलग अलग आती है। जैसे bsf की कट ऑफ जनरल कैटेगरी की अलग होगी, ओबीसी की अलग होगी, एससी की अलग होगी, एसटी की अलग होगी, EWS की अलग होगी, नक्सल की अलग होगी, बॉर्डर की अलग होगी, इतने डिवाइडेशन में बटी रहेगी, ठीक है। एक ही bsf की। इसी प्रकार itbp की बटी हुई रहेगी, इसी प्रकार ssb की रहेगी, इसी प्रकार ssf की रहेगी, अलग अलग। तो आपको कौन सी फोर्स मिलेगी वो कब डिसाइड होगा? जब फाइनल मेरिट आएगी। उससे पहले आपका पूरा का पूरा जो फिजिकल कार्रवाई है या जो मेडिकल की कार्रवाई है ये कंबाइंड ही होती है, उसमें अलग से कट ऑफ नहीं बनती है, पूरी पूरी एक साथ होगी, एक ही कट ऑफ आएगी कि जनरल के लिए इतनी कट ऑफ है, ओबीसी के लिए इतनी कट ऑफ है, एससी के लिए इतनी कट ऑफ है, फिक्स कट ऑफ आती है। बात समझे? आपकी मेडिकल के बाद में जो अगली मेरिट आएगी यानी फाइनल मेरिट, उसमें लिखा हुआ रहेगा कि bsf जैसे बी कर दिया या कोई भी कोड दे देंगे, bsf यहां पर जनरल रहेगा इतने नंबर, ओबीसी इतने नंबर, तो जितने नंबर उसमें लिखे रहेंगे उतने नंबर वालों को bsf मिल जाएगी। अगर आपको उससे कम है तो उससे कम मिल जाएगा, यानी सेकंड चॉइस मिल जाएगी, थर्ड चॉइस मिल जाएगी, फाइनल चॉइस मिल जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से बेटा जाती है SSC GD की जो फाइनल मेरिट है वो। जय हिंद, जय भारत।